Hey guys, welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम लोग काय चिकित्सा के जो क्वेश्चंस हैं वो करने वाले हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाली है। I hope आपको मेरी सारी वीडियोस ही हेल्पफुल लगती है। मेरे को आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताया कीजिए और साथ में वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं with the very first question. You can see कि AIPGT 2021 में ये क्वेश्चन पूछा गया है। क्या है क्वेश्चन? It's Sushruta अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिश्याय का उपद्रव नहीं है? तो प्रतिश्याय के उपद्रव आपको बेसिकली पता होने चाहिए, तो आप लोग ये क्वेश्चन सॉल्व कर पाओगे। फर्स्ट ऑप्शन है अग्निसात, सेकंड ऑप्शन is बाधिर्य, third is शोफ and the fourth option is श्वास। तो गाइस इनमें से जो प्रतिश्याय का उपद्रव नहीं है वो है यहाँ पे श्वास, which is option number fourth. That means कि अग्निसात, बाधिर्य और शोफ, these are the उपद्रव्स ऑफ प्रतिश्याय। तो फोर्थ ऑप्शन जो श्वास है that is the correct option for this question. Next question is, तो यहाँ पे आपको दो लिस्ट दी हुई हैं, लिस्ट नंबर वन है और लिस्ट नंबर टू है, जिसमें आपको जो दोष हैं उनको मैच करना है विद the जो कि आपको कुष्ठ दिए हुए हैं। ठीक है, कौन से कुष्ठ में कौन से दोष प्रेजेंट हैं ये आपको बताना है। लिस्ट नंबर वन के अंदर क्या है, दर्दु, विवर्चिका, सिद्धम, ऋष्यजीव, एंड सेकेंड में क्या है, कफ, पित्त कफ, वात पित्त एंड वात कफ। तो जो सबसे पहला आपको दिया हुआ है दर्दू, उसके लिए जो करेक्ट ऑप्शन है लिस्ट टू में से that is the पित्त कफ which is second. ठीक है, उसके बाद जो विचर्चिका है, ठीक है, उसके लिए आपके पास यहाँ पे है कफ which is the option number list two में जो कि फर्स्ट है। Then जो सिद्धम है उसके लिए करेक्ट है, सिद्धम में प्रेजेंट होता है वात और कफ दोष। ठीक है, तो फोर्थ जो है लिस्ट टू के अंदर वो सही है, और जो लास्ट है ऋष्यजीवा उसके लिए वात पित्त, मतलब जो करेक्ट है यहाँ पे option that is the option number second, जिसके अकॉर्डिंग ए का टू है, बी का वन है, सी का फोर है एंड डी का थ्री है। Now you can see AIPGT 2021 का क्वेश्चन है, तो ऐसे क्वेश्चंस भी आपको बहुत ही कॉमनली अभी पूछे जा रहे हैं, तो आपको ऐसे क्वेश्चंस को भी ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करना है सो that आपको एग्जाम में ऐसे क्वेश्चंस कंफ्यूज ना करें, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन is, आमवात की परम औषधि है, तो जो मेन औषधि है, परम औषधि है, ठीक है, वो कौन सी है आमवात की? Option number first is Rasna, second option is Erand, third option is Bala and the fourth option is ashwagandha. तो गाइस यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है बहुत सारे बच्चों को मालूम होगा, क्योंकि अश्वगंधा की परम औषधि I think it's a common common type of question, तो you can see पूछा भी जा चुका है। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है that is option number second which is Erand.
आमवात की परम औषधि एरंड है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन इज शोधन और शमन किसके प्रकार हैं? तो किसके प्रकार होते हैं शोधन और शमन? ऑप्शन नंबर फर्स्ट इज रूक्षण, ऑप्शन नंबर सेकंड है लेखन, थर्ड ऑप्शन इज लंघन and the fourth option is बृहन। तो गाइस ये आप लोगों को मालूम होगा शोधन और शमन जो है these are both are the प्रकार ऑफ लंघना, ठीक है। यहाँ पे जो थर्ड ऑप्शन है लंघन वो करेक्ट है। ये आपको उल्टा भी क्वेश्चन आ सकता है कि लंघन के दो प्रकार कौन कौन से होते हैं, शोधन और शमन होते हैं। शोधन और शमन दो प्रकार है लंघन के। तो इन एनी वे आपको क्वेश्चन आए आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन इज चरक अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा रोग उदावृत के कारण होने वाला रोग नहीं है? अब ये जो वर्ड नहीं है ना, इसको बहुत सारे बच्चे स्किप करने वाले हैं, वो सीधा ही पढ़ेंगे और सीधा ही जो ऑप्शन पर ध्यान गया they will tick that option. तो आपको यहाँ पे जो नहीं वर्ड है ना उसको ज़्यादा कंसंट्रेटली पढ़ना है। And you can see AIPGT 2021 में पूछा जा चुका है ये क्वेश्चन। ऑप्शन क्या है? द फर्स्ट ऑप्शन इज अर्दित, सेकेंड ऑप्शन है हिक्का, थर्ड ऑप्शन इज ज्वर and the fourth option is मनोविकार। चरक अनुसार कौन सा रोग उदावृत के कारण होने वाला नहीं है, ठीक है। And the correct option is option number second which is हिक्का, यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज Charak Samhita के अनुसार पाकश्च चिरात कायस्य गौरवम है, ठीक है। क्या है ये आपको एक श्लोक दे के रखा हुआ है और आपको बताना है कि ये किसका श्लोक है। यू कैन सी आया हुआ है पहले भी ये क्वेश्चन और साथ में आपको रेफरेंस भी दिए हुए हैं। फर्स्ट ऑप्शन इज ग्रहणी के पूर्व रूप का है क्या ये श्लोक, सेकेंड ऑप्शन इज ग्रहणी के रूप, थर्ड ऑप्शन है कफज ग्रहणी के रूप है and the fourth option is वातज ग्रहणी के पूर्व रूप। तो गाइस ये जो श्लोक है this is the shloka of ग्रहणी के पूर्व रूप, ठीक है। ग्रहणी के पूर्व रूप में क्या होता है, पाकश्चिरात कायस्य गौरवम, मतलब जो है वो पाक होने में बहुत ज़्यादा टाइम ले, लेता है, जो खाना है वो डाइजेस्ट होने में बहुत ज़्यादा टाइम लेता है और साथ में आपकी जो बॉडी है वो हैवी होती है, ठीक है, कायस्य गौरवम। तो ये ग्रहणी के पूर्व रूप का लक्षण है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज Charak Samhita में वासाघृत का रोग अधिकार क्या बताया है? तो जो वासाघृत है मतलब वो किसका रोग अधिकार बताया है, अकॉर्डिंग टू आचार्य चरक ने किसके लिए बोला है वासाघृत को यूज करने के लिए, ठीक है। ऑप्शंस क्या हैं? द फर्स्ट ऑप्शन इज अम्लपित्त, सेकेंड ऑप्शन है श्वास रोग, थर्ड ऑप्शन इज रक्तपित्त and the fourth option is शीतपित्त। तो ये जो इस तरीके से जो योग होते हैं they are very important according to the disease. जैसे वासाघृत का पूछ लिया है रक्तपित्त के लिए, ऐसे किसी का भी आपको पूछ सकते हैं और बहुत स्पेसिफिक स्पेसिफिक ही होते हैं जिनका वैसे पूछते हैं, ठीक है। तो आपको MCQ प्रैक्टिसिंग से पता चलता जाएगा। तो यहाँ पे गाइस जो करेक्ट ऑप्शन है आपका वो है रक्तपित्त, ठीक है। charak Samhita में वासाघृत जो है वो रक्तपित्त के रोग अधिकार के लिए बताया गया है, right. So this is the correct answer. Next question is पिंड तैल का रोग अधिकार है। तो पिंड जो तैल है वो किस रोग के अधिकार के लिए यूज होता है, उसका रोग अधिकार क्या है? ऑप्शन are, फर्स्ट ऑप्शन इज वात रक्त, सेकेंड ऑप्शन इज वात व्याधि, थर्ड ऑप्शन इज वाजीकरण and fourth option is भगन। Now you can see reference आप देख सकते हो, पूछे जा चुके क्वेश्चंस है, बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको पता चल रहा होगा कैसे कैसे क्वेश्चंस आते हैं। तो यहाँ पे गाइस जो करेक्ट ऑप्शन है आपके पास that is the option number first which is वात रक्त। जो पिंड तैल है उसका रोग अधिकार क्या है, वात रक्त उसका रोग अधिकार है। सो फर्स्ट ऑप्शन वात रक्त is the correct option here. Now let's move to the next question. पुराण घृत के लक्षण charak Samhita के किस अध्याय में वर्णित हैं? ठीक है, पुराण घृत के लक्षण पूछ रहे हैं कि कौन से चैप्टर में बताए गए हैं in the Charak Samhita. First option है उन्माद, सेकेंड ऑप्शन इज ग्रहणी, थर्ड ऑप्शन इज गुल्म and the fourth option is अपस्मार। अब ध्यान से आप लोग क्वेश्चन को देखिएगा कि उन्होंने पुराण घृत का वर्णन नहीं पूछा, उसके लक्षणों के बारे में पूछा है कि जो उसके बेनिफिट्स हैं, जो उसके लक्षण हैं, वो किस चैप्टर में बताए गए हैं, ठीक है, कौन से अध्याय में है। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है that is the option number first which is उन्माद। तो उन्माद चैप्टर में बताए गए हैं पुराण घृत के लक्षण, ठीक है। लक्षण वर्ड को आप लोग ध्यान से यहाँ पे पढ़िएगा कि किस बारे में बात हो रही है। फर्स्ट ऑप्शन उन्माद is the correct option for this question. Next question is दंत दंती हरितकी का रोग अधिकार है। तो अगेन वो रोग अधिकार की बात हो रही है। You can see Bihar PSC में पूछा जा चुका है क्वेश्चन। दंती हरितकी का रोग अधिकार कौन सा है? तो आप लोग देख सकते हो कितने सारे क्वेश्चंस ऐसे योग के ऊपर आते हैं। तो आपको कैसे पता चलेगा कि कौन-कौन से योग को आपने पर्टिकुलरली याद रखना है, ये आपको पता चलेगा MCQ प्रैक्टिस करने से, ठीक है। तो यहाँ से आपको पता चल रहा है, रेफरेंस मैंने इसीलिए आपको दिए हैं, so you can check out this questions from the book also, ठीक। तो यहाँ पे ऑप्शंस, तो फर्स्ट ऑप्शन इज शोथ, सेकेंड ऑप्शन इज गुल्म, थर्ड इज प्रतिश्याय and the fourth option is कास। तो गाइस दंती हरितकी का रोग अधिकार जो है वो गुल्म है, which is the option number second. दंती हरितकी को किसके लिए यूज करते हैं? गुल्म के ट्रीटमेंट के लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज पंचकर्म निम्न में से किसकी चिकित्सा है? फर्स्ट ऑप्शन इज अस्थि प्रदोषज विकार, सेकेंड ऑप्शन है सन्निपातज ग्रहणी, थर्ड ऑप्शन इज मद मूर्छा and the fourth option is all of above. तो देखो पंचकर्म के लिए पूछ रहे हैं, ठीक है, ऑल ओवर पंचकर्म के लिए दे आर आस्किंग कि किसके लिए हम लोग यूज़ कर सकते हैं। तो देखो यहाँ पे जो फर्स्ट ऑप्शन है ना अस्थि प्रदोषज विकार, ये बिल्कुल ही सही है यहाँ पे।
जो सेकेंड ऑप्शन है सन्निपातज ग्रहणी, that is also correct. मद मूर्छा भी करेक्ट है, मतलब जो फोर्थ ऑप्शन है all of above, that is the correct option here. So panchakarma को हम लोग अस्थि प्रदोषज विकार, सन्निपातज ग्रहणी, मद मूर्छा इन सभी में यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन जो है all of above, that is the correct option for this question. Next question is Bhagwat अनुसार मुख आलेप का प्रकार नहीं है। अब ये देखो नहीं के ऊपर क्वेश्चन है, ठीक है, रेफरेंस आपको गिवन है, you can check this out question from the book also. तो भागवत, भागवत जी के अनुसार मुख आलेप का प्रकार जो नहीं है वो बताना है। फर्स्ट ऑप्शन इज दोषघ्न, सेकंड है शमन, थर्ड is विषघ्न and the fourth is वर्ण्य। तो यहाँ पे देखो जो करेक्ट ऑप्शन है for this question that is option number second which is शमन। जो शमन है वो भागवत के अनुसार मुखालेप का प्रकार नहीं है, which means कि दोषघ्न, विषघ्न और वर्ण्य आर द प्रकार ऑफ मुखालेप अकॉर्डिंग टू आचार्य भागवत। लेकिन इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट है that is option number second. Next question is Charak ने अर्श की चिकित्सा के लिए कितने प्रकार के तक्र का प्रयोग निर्दिष्ट किया है? देखो कितना टिपिकल सा क्वेश्चन है but it's very important also कि कितने प्रकार के तक्र का उन्होंने प्रयोग आपको करने के लिए बोला है। First option is 4, second option is 2, third option is 3 and the fourth option is 1। तो कितने प्रकार के उन्होंने बोला है कि आप लोग तक्र यूज़ कर सकते हो फॉर द चिकित्सा ऑफ अर्श। The right option is the option number third, जहाँ पे कि आंसर भी आपका 3 ही है, मतलब चरक जी ने अर्श की चिकित्सा के लिए 3 प्रकार के तक्र का प्रयोग करने के लिए बोला है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड हो गया है बिल्कुल ही करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुश्रुत के अनुसार अर्धरात्रि में किस ऋतु के लक्षण मिलते हैं? तो कौन से टाइमिंग के ऊपर कौन से ऋतु के लक्षण मिलते हैं ये सुश्रुत जी ने पूरा का पूरा बताया है, तो आपको सभी का ही पता होना चाहिए। ये मैं आपको बता देती हूँ, रेफरेंस दिया हुआ है, आप लोग वहाँ से जाके पढ़ लीजिएगा, तो सभी का ही पता होना चाहिए। यहाँ पर आपको अर्धरात्रि का पूछा है तो यहाँ पे मैं आपको करेक्ट ऑप्शन बता दूंगी। फर्स्ट ऑप्शन है वर्षा, सेकेंड है प्रावृष, थर्ड इज ग्रीष्म and fourth option is शरद। तो गाइस जो करेक्ट ऑप्शन है that is the option number fourth. अगर बात करी जाए अर्धरात्रि की तो अर्धरात्रि में आचार्य सुश्रुत जी के अनुसार आपको शरद ऋतु के जो लक्षण है वो मिलते हैं। तो फोर्थ ऑप्शन जो शरद है that is the correct option for this question, लेकिन आपको सभी का पढ़ लेना है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, कश्यप अनुसार ज्वर में पाचन कषाय कौन से दिन पिलाना चाहिए? तो अगर किसी को ज्वर है तो जो पाचन के लिए, ठीक है, डाइजेशन के लिए जो आपने कषाय बता पिलाना है जिसका नाम कि पाचन कषाय है, उसको आपने कौन से दिन पे पिलाना है, मतलब on which day. First option is प्रथम दिन, सेकेंड ऑप्शन है पंचम दिन, थर्ड ऑप्शन है अष्टम दिन एंड फोर्थ ऑप्शन है फिफ्टींथ डे। नाउ ये चीज़ आपको पता होना चाहिए कि ये दिन किस अकॉर्डिंग है। दिस दिन are the according to the ज्वर, ठीक है, जो ज्वर हुआ है उसके बाद उसके कितने दिन, ठीक है, कितने दिन हुए हैं ज्वर होने पर और कितने दिन के ऊपर पिलाना है, ठीक है। तो अष्टम दिन जो है वो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है, जो ऑप्शन नंबर थर्ड है। अष्टम दिन के ऊपर आपको पेशेंट को ये पिलाना है पाचन कषाय, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, चरक अनुसार गंध तैल किस व्याधि का नाश करता है? तो फिर एक प्रकार से आपके लिए रोग अधिकार का ही क्वेश्चन है, गंध तैल का रोग अधिकार पूछा हुआ है यहाँ पे। तो किस व्याधि का नाश करेगा गंध तैल? फर्स्ट ऑप्शन है नासा रोग, सेकंड ऑप्शन है वात रक्त, थर्ड ऑप्शन इज कर्णशूल and the fourth option is भगन। तो गाइस चरक जी ने गंध तैल को किस व्याधि के नाश के लिए बोला है? भगन जो है उसका नाश करता है, ठीक है। अगर किसी को फ्रैक्चर हुआ है वहाँ पे यू कैन यूज दिस गंध तैल। तो यहाँ पे जो फोर्थ ऑप्शन है भगन, that is the correct option for this question. Now let's move to the next question. Charak Samhita का रहस्य स्थान कौन सा है? तो कौन सा स्थान है जिसको रहस्य स्थान बोला जाता है, कौन सा है बताओ? फर्स्ट ऑप्शन है इंद्रिय स्थान, सेकेंड ऑप्शन इज सूत्र स्थान, थर्ड ऑप्शन इज चिकित्सा स्थान एंड फोर्थ ऑप्शन इज शारीर स्थान। तो बताओ, सबसे पहले आप लोग खुद का टिक कर लिया करो आंसर जो है, उसके बाद आप लोग वीडियो को फिर से आपको प्ले करके देखना है। पहले पॉज कर लेना है, अपना आंसर टिक कर लेना है, देन आपको फिर से प्ले करके आंसर देखना होता है, ठीक है। तो ऐसे करके सॉल्व करोगे तो आपकी जो प्रैक्टिस है वो अच्छे से हो जाएगी। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है that is the option number third which is चिकित्सा स्थान। चिकित्सा स्थान को ही चरक संहिता के अंदर रहस्य स्थान का नाम दिया गया है। थर्ड ऑप्शन बिल्कुल ही करेक्ट है, चिकित्सा स्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, बाधिर्य किस व्याधि का लक्षण है? कौन सी ऐसी व्याधि है जिसमें कि बाधिर्य हो जाता है? मेरे को लगता है ये क्वेश्चन तो मैंने ही आपको कितनी बार पढ़ा दिया है। जब मैंने आपको चरक का चैप्टर पढ़ाया तब भी पढ़ाया था, जब हम लोगों ने गोविंद पारिख के पेजेस पढ़े तब भी पढ़ाया है, इससे पहले भी मैंने आपको कहीं और MCQs में पढ़ाया है एंड अगेन इन काय चिकित्सा।
फिर से ये क्वेश्चन आ गया है, तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट भी है, प्लस आई होप आप सबको आता भी होगा। अगर आप लोग मेरी वीडियोस को देखते हो रेगुलरली तो ऑफ कोर्स आपको बहुत सारी चीज़ें अब तो मतलब याद ही होगी होंगी, ऐसे लगती होंगी कि ये तो हमको पता ही है, है ना, ईजी लगने लग गई होंगी। तो फर्स्ट ऑप्शन है तृष्णा, सेकंड ऑप्शन है रक्तपित्त, थर्ड ऑप्शन है विसर्प and the fourth option is कास। तो क्या है करेक्ट ऑप्शन इस क्वेश्चन का? The correct option is the option number first which is तृष्णा। तृष्णा का ही ये एक लक्षण है बाधिर्य। नेक्स्ट क्वेश्चन इज रासना घृत का रोग अधिकार है। रासना घृत के लिए पूछा गया है। अभी देखो आज रोग अधिकार के क्वेश्चन आपको मैं ज़्यादा पूछ रही हूँ, है ना, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं बहुत ज़्यादा। फर्स्ट ऑप्शन है वात व्याधि, सेकंड ऑप्शन है कास, थर्ड ऑप्शन इज श्वास and the fourth option is उरुस्तंभ। तो जो रासना घृत है वो हम लोग किस व्याधि में यूज़ करते हैं गाइस? उसको हम लोग यूज़ करते हैं कास में, ठीक है। तो जो सेकंड ऑप्शन है कास, that is the correct option for the रोग अधिकार ऑफ रासना घृत। सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो गया है कास। Now let's move to the next question. किस आचार्य ने हिक्का श्वास का वर्णन एक साथ किया है? ठीक है, हिक्का और श्वास को अलग अलग से मेंशन नहीं किया, अलग अलग से अलग अलग चैप्टर्स में मेंशन नहीं किया, एक साथ किया है, ठीक। तो वो आपको बताना है। फर्स्ट ऑप्शन है Sushruta, second option is Charak, third option is Ashtanga Hridaya and the fourth option is Ashtanga, fourth option is second and third both, मतलब चरक और अष्टांग हृदय बोथ। अब देखो बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनको ये तो पता ही है, पक्का ही पता है कि चरक जी ने तो बोला ही है, हिक्का और श्वास का वर्णन एक साथ आचार्य चरक ने तो किया ही है, ठीक है। लेकिन जो फोर्थ ऑप्शन है वो आपको कंफ्यूज कर देगा, क्योंकि आपको ये नहीं पता कि अष्टांग हृदय में ऐसा है कि नहीं। तो ये चीज़ आपको मैं बताती हूँ, यहाँ पे जो ऑप्शन करेक्ट है that is the option number fourth. Acharya Charak और अष्टांग हृदय दोनों ने ही ऐसा किया है, एक साथ वर्णन किया है, so fourth option correct option है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन इज पार्श्व शूल के सहायक लक्षण हैं। तो पार्श्व शूल के सहायक लक्षण कौन कौन से हैं, कौन कौन से लक्षण हैं उसके? फर्स्ट ऑप्शन इज निद्रानाश, सेकंड इज आधमान, थर्ड इज कृच्छ उच्छ्वास and fourth option is all of above. तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है guys that is the option number fourth, which means all of above का क्या मतलब है कि उसके सहायक लक्षण निद्रानाश, आध्मान, कृच्छ उच्छ्वास ये सभी हैं। सो फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल ही करेक्ट ऑप्शन हो गया है। Now let's move to the next question. Sushruta के अनुसार शोष के परिहार्य विषय हैं, ठीक है। शोष के परिहार्य जो विषय हैं वो कौन-कौन से हैं? अगर शोष है तो क्या-क्या आपको नहीं करना है, ठीक है, वो होता है शोष के परिहार्य विषय, जिसको नहीं पता, ठीक है। फर्स्ट ऑप्शन है शोक, क्रोध, सेकंड ऑप्शन इज स्त्री सेवन, थर्ड ऑप्शन इज असुयन and fourth option is all are synonymous, मतलब सारे के सारे, ठीक है।
तो क्या है यहाँ पे correct option? Your correct option here is option number fourth. मतलब अगर शोष है तो ये सारे ही विषय परिहार्य हैं, शोक, क्रोध, स्त्री सेवन और असूयन। ऑल आर करेक्ट, मतलब ऑप्शन नंबर फोर्थ बिल्कुल ही करेक्ट है यहाँ पे, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, गंभीर वातरक्त किस स्थान में आश्रित है? मतलब अगर वातरक्त जो गंभीर वाले जो उसका प्रकार है वो कौन से स्थान पे होता है? फर्स्ट ऑप्शन इज त्वचा मांस, सेकंड ऑप्शन है रक्त मांस, थर्ड ऑप्शन इज मेधा and the fourth option is both B and C. मतलब रक्त, मांस और मेधा सारे के सारे, ठीक है। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है that is the option number fourth which is B and C, जिसका मतलब क्या हो गया कि जो गंभीर वातरक्त है वो रक्त, मांस, मेधा इन सभी में प्रेजेंट होता है, इन सभी स्थानों में आश्रित है। सो फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है बिल्कुल ही। Now let's move to the next question. Now यहाँ पे आपको एक श्लोक दे के रखा हुआ है और आपको बताना है कि ये चिकित्सा किस आवृत वात में करते हैं। मतलब आवृत वात का है, वहाँ से आया है। तो आपको यहाँ पे रेफरेंस भी दिया हुआ है, यू कैन चेक आउट कि कौन से चैप्टर में से, कौन से श्लोक में से ये क्वेश्चन है। तो आवृतवात का ये क्वेश्चन है। तो ये चिकित्सा किस आवृतवात में करते हैं? चिकित्सा क्या है? स्वेदा स उत्तर बस्त्या, right. First option is the अस्थिगत वात, सेकंड ऑप्शन है पुरीषगत वात, थर्ड ऑप्शन इज अनावृत वात and the fourth option is मूत्रगत वात। नाउ यहाँ पे I know कि क्वेश्चन जो है ये थोड़ा सा टफ है, ऑफ कोर्स आवृत वात के जो क्वेश्चंस हैं सभी को टफ लगते हैं, लेकिन इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन में। रेफरेंस की हेल्प से चाहे आप चेक करिए बुक में से, या कैसे भी आपको अगर मालूम है तो वैसे, लेकिन ये आंसर आपको बताना है in the comment section. Now that's it for today's video. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है do like this video and अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye guys.